नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजीव और आप देख रहे हैं all exam test series channel. तो दोस्तों, आज की जो वीडियो हमारी टैक्स से रिलेटेड है, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किसी भी दूसरे मोबाइल की कॉल हिस्ट्री या एसएमएस आप कैसे चेक कर सकते हैं। एक वक्त हमारे जीवन में ऐसा आता है कि हमें अपने मोबाइल की या फिर अदर किसी मोबाइल की कॉल हिस्ट्री या डिटेल्स निकालनी पड़ती है, तो वह हम कैसे निकालेंगे। अधिकांश आपने काफ़ी सारी वीडियो देखी होंगी, उन वीडियो में कुछ मेथड बताते हैं, लेकिन मेरी जो वीडियो है वो सबसे अलग है। मैं जो आपको मेथड बताऊंगा वो लाइव प्रूफ दिखाऊंगा यहाँ पर कि आपको कॉल हिस्ट्री कैसे निकालनी है। तो दोस्तों बने रहिए मेरी वीडियो के साथ और मैं आपको बताता हूँ कॉल हिस्ट्री कैसे निकालेंगे। तो देखिए दोस्तों, हम सबसे पहले अपने मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं। आप मोबाइल की स्क्रीन पर देख रहे होंगे माई जियो ऐप। अधिकांश अधिकतर जो यहाँ पर मैं मानता हूँ जिसके हैंडसेट में टू सिम है तो वन स्लॉट में जियो का सिम होता है। मेरे दोस्त ने मुझसे कहा था कि आप जो है जियो की कॉल हिस्ट्री निकालना बताएं हमें, मैं बहुत परेशान हूँ। तो मैं इस वीडियो को उससे रिलेटेड बना रहा हूँ। तो आप देख रहे होंगे माई जियो ऐप। तो सबसे पहले आपको माई जियो ऐप पर क्लिक कर देना है। जब आप माई जियो ऐप पर क्लिक करेंगे तो कुछ उसका इंटरफेस ऐसा आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आता है एक ऑप्शन है चेक यूजेज का, तो आप चेक यूज पर क्लिक कर देंगे। जब चेक यूज पर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है डाटा, कॉल्स, एसएमएस और वाईफाई का। आप देख रहे होंगे, वीडियो काटने की ज़रूरत नहीं है, अभी और कुछ है, ये आपको सभी को पता है कि हाँ data, calls, SMS, wifi का ऑप्शन आता है, लेकिन कॉल हिस्ट्री तो मैं बता रहा हूँ आपको। तो आप देखिए, ये देखिए, जैसे आपके पास data, calls, SMS, wifi, तो यहाँ पर देखिए कॉल्स, तो आप कह रहे होंगे ये तो हम निकालने जानते हैं, जाहिर सी बात है निकालने जानते हैं, कोई बात नहीं, लेकिन इससे आगे कैसे निकालोगे वो मैं बताऊंगा। तो ये कॉल हिस्ट्री तो आप निकालना जानते हैं और आपने डॉयल नंबर में भी देख सकते हैं। अब यहाँ पर सेटिंग में ऑप्शन है, ये देखिए सेटिंग, तो यहाँ पर डाटा यूज ऑप्शन आ रही है आपके पास, यूज अलर्ट आ रहा और मैट्री आ रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप क्या करना है, देखिए do you want to view details usage statement. जब आप स्टेटमेंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सबसे ऊपर क्या दिखा रखा है आपको, statement can be generated for last 180 days, 118 days from and two dates can be max 30 days apart. तो यहाँ पर सबसे पहले जो इन्होंने कहा रखा है 180 दिन तक की आप कॉल हिस्ट्री या एसएमएस देख सकते हैं। अपने नंबर का जो देखना है वो 180 दिन तक का देख सकते हैं, किसी दूसरे नंबर को देखना है वो भी 180 दिन तक आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको आपके नंबर का देखना बताऊंगा, उसके बाद मैं दूसरे नंबर का देखना बताता हूं। तो यहाँ पर व्यू स्टेटमेंट है और यहाँ पर 1 जुलाई 2020, 7 जुलाई 2020, तो ये तो करंट डेट हो गई। हमें इससे पीछे की डेट का देखना है, तो हमें क्या करना है, यहाँ पर वो डेट मेंशन कर देनी है। सपोज करो हम मई में चले जाते हैं, एक मई यहाँ पर क्लिक कर देते हैं, ओके पर ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद में ये सात जुलाई है और हमें एक ही मई का देखना है कंप्लीट कि एक मई में हमने किस किस को कॉल की थी। चलो दो तक कर लेते हैं। यहाँ पर सैटरडे था टू मई को, यहाँ पर क्लिक किया। अब हम सबमिट पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ से हम सबमिट पर क्लिक करेंगे तो ये प्रोसेसिंग चल रही है, एक समरी दिखाएगा जो आपने कॉल की थी जिस नंबर को, वो यहाँ पर सभी ए टू जेड दिखा दी जाएंगी। देखिए स्टेटमेंट खुल रही है, थोड़ा प्रोसेसिंग में है। यहाँ पर देखिए सबसे पहले ये आपका नाम दिखाएगा, आपका गांव, शहर, ज़िला, जो आपका आधार कार्ड से आपने सिम लिया था, सब चीज़ यहाँ पर दिखाएगा। तो यहाँ पर जैसा आप नीचे क्लिक करेंगे तो plan recharge, usage, add to pack, और यहाँ पर आप देख रहे होंगे बहुत सारे फीचर्स आपको दिखा रहे हैं। माय प्लान पर जाइए तो आप प्लान देख सकते हैं, और यूजेज चार्जेस पर जाएंगे तो आपको ऑप्शन आएंगे डाटा, वॉइस और एसएमएस का। तीसरे नंबर पर है, पहले माय प्लान है, उसके बाद में प्लान डिटेल्स है, फिर यूजेज चार्जेस का है। इसके बाद में आपको ये वॉइस पर क्लिक कर देना है। जब आप वॉइस पर क्लिक करेंगे इसके बाद देखिए था लोकल और नेशनल, एसटीडी, सबनेशनल और टोटल, यहाँ पर क्लिक पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको कंप्लीटेड लिस्ट मिलती है, आप देख रहे होंगे ये डेट देख रहे हैं, यूजेज इंडिया, जो कॉल हुई हैं हमारी एक मई को इंडिया के अंतर्गत जितनी कॉलें हुई हैं सब यहाँ पर कंफर्मेशन दिखा दी जाती है। चलिए अब बात करते हैं हम दूसरे नंबर की। दूसरे नंबर की हमें कॉल हिस्ट्री कैसे निकालनी है, तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर मेरा नंबर है, उसके बाद में ऑप्शन से नीचे लिंक न्यू अकाउंट का, तो यहाँ पर लिंक न्यू अकाउंट पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद में ऑप्शन आता है mobile, Jio fi, Jio fibre, Jio link, Hathway. तो यहाँ पर आप मोबाइल पर सेलेक्ट कर देंगे। यहाँ पर देखिए जैसे मोबाइल को सिलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पर अपना एक मोबाइल नंबर डालना है। ये देखिए मोबाइल नंबर डालने के बाद में जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर देना आपको। ये प्रोसेसिंग चल रही है। प्रोसेसिंग के बाद में जब जनरेट ओटीपी होता है तो इस नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद में ये आपका नंबर इस आधार कार्ड सॉरी इस जियो माई अकाउंट से लिंक हो जाएगा। जैसे आपने देखा था वैसे ही आप इस नंबर का देख सकते हैं। देखने के लिए आपको ये स्विच अकाउंट है, स्विच अकाउंट ऑप्शंस पर क्लिक करना पड़ेगा। जब आप स्विच अकाउंट पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर दिखा रहा है लिंक न्यू अकाउंट। अगर आप पहले से लिंक कर लेंगे तो यहाँ पर दूसरा अकाउंट दिखाएगा और आप उस पर क्लिक करने के बाद में उसकी सारी कॉल डिटेल हिस्ट्री निकाल सकते हैं। अब बात करोगे कि ओटीपी।
ओटीपी हम कैसे लेंगे किसी दूसरे के नंबर का। तो दोस्तों ओटीपी लेना कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप जिसके call history निकालना चाहते हैं उसका ओटीपी ले सकते हैं। ओटीपी कैसे ले सकते हैं, ये बात तो है नहीं है कि आपके पास उसका मोबाइल कभी नहीं आता हो। जाहिर सी बात है दिन भर में किसी भी समय तो आपके पास वह मोबाइल मिलेगा। आप इस टाइप से उसके सिर्फ एक ओटीपी लेना है, लाइफ टाइम फ्री। एक ओटीपी लेने के बाद में लाइफ टाइम फ्री हो जाओगे और आप जब चाहें उसके call history निकाल सकते हैं, एसएमएस निकाल सकते हैं, call detail निकाल सकते हैं, डाटा यूज निकाल सकते हैं, सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। तो दोस्तों कैसे लगी मेरी वीडियो? अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ Like करना, शेयर करना, Subscribe करना। Thank you watching my channel.